Hi friends, Mangalore Rekha Shetty's kitchen में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Mangalore style bangda fish curry. ये डोसा, इडली, चपाती, राइस का साथ खाने के लिए बहुत अच्छा लगता है। इधर मैं तीन फ्रेश बांगड़ा ले लिया। इसका जो बीच में काला है वो सब निकाल के अच्छे से क्लीन करके पानी में वॉश करके रखा है। मीडियम नींबू साइज़ में इमली ले लिया। अब इसे पानी डाल के भिगो के रख देंगे, क्योंकि इसमें जो बीज है वो इजी निकाल सकते हैं, इसलिए ऐसा थोड़ा पानी में भिगो के रख देंगे। तवा गर्म होने को रख दिया। अब इसमें बारह बैडगी चिल्ली डालेंगे, नहीं तो अपना तिक्का का अनुसार चिल्ली डाल सकते हैं। अब चिल्ली को ड्राई रोस्ट करेंगे, नहीं तो one fourth teaspoon cooking oil डाल के भी इसे फ्राई कर सकते हैं। चिल्ली ड्राई रोस्ट करके निकाल दिया। अब उसी तवा पे तीन स्पून धनिया डालेंगे, आधा स्पून राई डालेंगे, एक स्पून जीरा डालेंगे, वन फोर्थ टी स्पून से भी थोड़ा कम अजवाइन डालेंगे और वन फोर्थ टी स्पून से थोड़ा कम मेथी डालेंगे। अब इसे भी अच्छा से ड्राई रोस्ट करेंगे, नहीं तो one fourth teaspoon cooking oil डाल के भी इसे फ्राई कर सकते हैं। अभी अच्छे से ड्राई रोस्ट हो गया। अब इसे निकाल देंगे, गैस ऑफ करेंगे। ड्राई रोस्ट किया हुआ मसाला पूरा ठंडा हो गया। इधर मैंने तीन टेबल स्पून तक फ्रेश ग्रेटेड कोकोनट लिया है। अब ड्राई रोस्ट किया हुआ मसाला मिक्सी जार में डाल देंगे। अब इसमें वन फोर्थ टी स्पून से भी थोड़ा कम हल्दी पाउडर डालेंगे। एक छोटा टुकड़ा अदरक और दस कलियाँ लहसुन को भी मिक्सी जार में डाल देंगे और एक मीडियम साइज़ का ऑनियन को कट करके मिक्सी जार में डालेंगे और फ्रेश ग्रेटेड कोकोनट भी मिक्सी जार में साथ में डाल देंगे। भिगो के रखा हुआ इमली में बीज है तो ऐसा दे के बीज निकालने का बाद इसे मिक्सी जार में डालेंगे। अभी इसे ग्राइंड करने के लिए कितना पानी चाहिए उतना पानी डाल के इसे स्मूथ ग्राइंड करेंगे। देखिए अब ये स्मूथ ग्राइंड हो गया। थोड़ा कड़ी पत्ता और हरा मिर्च को कट करके रखा है और दस कलियाँ लहसुन को कूट के रखा है। एक कढ़ाई को गर्म होने को रख दिया। अब इसमें दो टेबल स्पून तक कोकोनट ऑयल डालेंगे। तेल थोड़ा गर्म होते ही इसमें कट किया हुआ हरा मिर्च और कड़ी पत्ता और लहसुन को भी डाल के आधा मिनट के लिए फ्राई करेंगे। इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करने का। अब ये थोड़ा फ्राई होने का बाद इसमें ग्राइंड करके रखा हुआ मसाला डालेंगे। उसी मिक्सी जार में थोड़ा पानी डाल के वो पानी भी इसमें डाल देंगे। पानी डालने का बाद अच्छे से एक बार मिक्स करके अपना स्वाद अनुसार नमक डालेंगे।
नमक डालने के बाद अच्छे से एक बार मिक्स करके इसे ढक्कन रख के इसे बॉईल होने देंगे। अब ये मसाला बॉईल होने तक क्लीन करके रखा हुआ बांगड़ा का पीस करेंगे। मैंने एक बांगड़ा का तीन पीस किया है, देखिए ऐसा। अब इधर मसाला अच्छे से बॉईल हो गया। अब इसमें नमक और इमली सही है क्या देखना है। इसमें थोड़ा नमक कम है, इसलिए मैंने थोड़ा नमक डाल दिया। और इस समय पे अब इमली कम है तो इमली का पानी डाल सकते हैं। अब इसमें कट किया हुआ बांगड़ा पीस डालेंगे। बांगड़ा पीस डालने का बाद इसमें चम्मच नहीं डालने का, थोड़ा बर्तन को ऐसा थोड़ा हाथ में घुमाएंगे क्योंकि नीचे ना पकड़ जाए। अब इसे ढक्कन रख के दो से तीन मिनट के लिए कुक करेंगे। दो तीन मिनट का बाद फिश करी रेडी हो गया। गैस ऑफ करेंगे। फिश डालने का बाद दो तीन मिनट ही कुक करने का, ज़्यादा नहीं कुक करने का। इसमें थोड़ा सा कट किया हुआ धनिया पत्ता डालेंगे। ये ऑप्शनल है, नहीं चाहिए तो स्किप करें। आज का रेसिपी आप लोगों को पसंद आई तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.